श्री गनेशाय नमाहा नमस्कार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाओ आते है वो चंद्रमा की स्थिदी ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है चंद्रमा इस दिन आपकी कुणली में बारवे भाव में रहेंगे जी हां बारवे में चंद्रमा के होने से इस दिन आपको कुछ सावधानिया बरत्नी जरूरी होगी और साथ ही कुछ उपाय करने भी जरूरे होगे ताकि आपका दिन अच्छा जाए इस दिन आप मांसिक रूप से परिशान रहोगे एनर्जी की कमी रह सकती है कामों में अर्चनिव रुका लगाम लगाए लापरवाही बरत्ने से आज बिजनेस में किसी प्रकार का नुकसान भी हो सकता है जी हाँ पर अगर आप सावधानि बरत्ते है और शान्ती से काम लेते है तो नुकसान नहीं होगा आज आपको बिजनेस संबंदी यात्राय करनी पड़ सकती है लेकिन यात् यात्राय टाल दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, यात्रा के दोरान स्वास्त भी परिशान कर सकता है, तो संबल कर रहना जरूरी होगा, नोकरी पेशा लोगों के लिए मानसी परिशानिया रह सकती है, आपिस में माहोल आपके खिलाप रहने की संभावना रहेगी, आज शा काम में विजी रखते हैं तो ज्यादा अच्छा रहेगा, घर परिवार में भी परिशानिया रह सकती है, परिवार में किसी सदस्य क्या स्वास्त बिगडने की संभावना रहेगी, इस वज़े से खर्चा भी काफी हो सकता है, इस दिन चोट लगने की भी संभावना है, तो लव लाइफ में भी किसी वज़े से तनाव उत्पन होने की संभावना रहेगी, आज हर काम समझदारी से करे, किसी प्रकार का विवाद उत्पन ना होने दे, स्टूडन्स के लिए भी समय थोड़ा परिशानी भरा रहेगा, पढ़ाई से अलग चीजों में मन लगेगा, ध पढ़ाई के दोरान ब्रेक्स जरूर ले, दोस्तो अगर आप विदेश में जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, तो आपके लिए दिन बहुत बढ़िया रहे सकता है, वहां से धन कमाना भी आपके लिए आसान रहेगा, विदेश में पढ़ाई के लिए जाना है, तो आपक जुड़े मुद्धों पर आपको लाभी लाभ मिल रहा है, लेकिन बाकी सारे क्षेत्रों में नुकसान होने की संभाव नहीं रहेगी, अगर स्वास्ति की बात करें, तो इस समय में स्वास्त भी परिशान कर सकता है, आपकों से जुड़ी परिशानिया रह सकती है, मानसीक चंदनिया केसर का तिलक जरू लगाए, तो कापी हट तक परिशानिया खत्म हो जाएगी, इस दिन आपके लिए पीले रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा, और तीन अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है, जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता ह और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे न जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती हैं, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उता स्थान बनाएं, उस स्थान पर रखें, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की हैं, तो बहुत ही अच्छी बात हैं, वहाँ पर उने रखें, साप सुत्रा रखें, जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखें, को वो देखने में भी अच्छी लगें, अग हमारे घर के चट के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती हैं, वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के छट को पूरी तरे से साप रखें पूरी आई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूड़ा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भ लक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मा लक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ी चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य क करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का कुरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारतमक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तों मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में भगवान की मुर्तिया होती है, वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए, साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है, जो जमा करके रखे हुए होते हैं, तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए, जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमित है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्थिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ, इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना ये घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे छोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्य ला सकते है, धन ला सकते है लक्ष्मी जी का प्रवेश अमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद